हेलो फ्रेंड्स, आप आईएएस में आप सबों का स्वागत है। टारगेट यूपीएससी प्रीलिम्स 2021 के अंतर्गत अक्टूबर महीने का ये हमारा दूसरा डिस्कशन वीडियो है। चलिए हम आज का अपना डिस्कशन शुरू करते हैं। हमारे डिस्कशन का पहला टॉपिक छात्र उद्यमिता कार्यक्रम से संबंधित है। आप हमारे इस डिस्कशन को जीएस पेपर तीन से जोड़कर देख सकते हैं। छात्र उद्यमिता कार्यक्रम, इसकी शुरुआत 2019 जनवरी में की गई थी। ये इसका पहला संस्करण था। क्या था छात्र उद्यमिता कार्यक्रम? इसके अंतर्गत एक देशव्यापी प्रतियोगिता कार्यक्रम की शुरुआत की गई अटल टिंकरिंग लैब के अंतर्गत। अटल टिंकरिंग लैब में क्या किया जाता है फ्रेंड्स? इसमें जो छात्र होते हैं उनके समूह को सामुदायिक चुनौतियों को पहचानने का अवसर दिया जाता है और इन चुनौतियों को किस, किस प्रकार से निपटा जाए इसके लिए नवाचार और समाधान तैयार करने के लिए उनको कहा जाता है। यदि वो इस दिशा में सफल होते हैं तो उनके कार्यक्रम को प्रोत्साहित किया जाता है, पैसे उपलब्ध कराए जाते हैं और दूसरे सहयोग भी दिए जाते हैं। इसका पहला संस्करण इसी के अंतर्गत था जिसमें छः ऐसे समूहों की पहचान की गई और उनको मौका दिया गया कि आप कुछ ऐसे सामुदायिक चुनौतियों को पहचानें, उनको सुलझाने के लिए रास्ते तलाश करें। इसका दूसरा संस्करण अभी यानी कि परसों शुरू किया गया है। इसी के अंतर्गत जो दूसरा संस्करण शुरू किया गया है, इसी के अंतर्गत जो छात्र छात्रों का समूह होगा उनको डेल, जो कि एक इलेक्ट्रॉनिक कंपनी है, उसके कर्मचारियों के साथ कार्य करने का मौका मिलेगा। साथ ही यदि कोई विद्यार्थी का समूह अपने उत्पादों को इतने अच्छे तरह से पेश करता है जो आने वाले समय में एक अच्छा फीडबैक दे सकता है, तो उन उत्पादों को पेटेंट कराने, उन उत्पादों का व्यावसायिकरण करने इत्यादि में भी इस कार्यक्रम के अंतर्गत ही मदद की जाएगी। तो आप इसे याद रखेंगे, छात्र उद्यमिता कार्यक्रम किसके अंतर्गत है? अटल टिंकरिंग लैब के अंतर्गत। किस वजह से इसे प्रोत्साहित किया जा रहा है, इसे भी आप ध्यान रखेंगे। सामुदायिक समस्याओं को पहचानने और उनको सुलझाने के लिए नवाचार को बढ़ावा देने के लिए। हमारे डिस्कशन का दूसरा टॉपिक टिक बोर्न वायरस से संबंधित है। इसे आप जीएस पेपर टू से जोड़कर देख सकते हैं। टिक बोर्न वायरस, जिसे हम थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम सहित तेज बुखार वाले वायरस के रूप में जानते हैं। टिक एक इस प्रकार का दिखने दिखने वाला कीड़ा होता है जो भारत में भी पाया जाता है। लेकिन वर्तमान में जिस रोग की हम बात कर रहे हैं उसकी शुरुआत फिर से एक बार चीन में हो चुकी है। ऐसा नहीं है कि पहली बार इस बीमारी की शुरुआत चीन में डिनोट किया गया है। आज से लगभग 10 वर्ष पूर्व भी इस बीमारी की पहचान की गई थी। ये जो वायरस है वो बुनिया वायरस परिवार के से, बुनिया वायरस परिवार से संबंधित रखता है। यदि कोई बीमारी, यदि कोई जानवर इस वायरस से प्रभावित है और उस जानवर को टीक के द्वारा काटा जाता है तो उसके काटने के बाद यह बीमारी उस जानवर से मनुष्य में आ सकता है। यानी कि आप कह सकते हैं कि ये जो वायरस है वो एक जूने, जूनोटिक बीमारी की तरह ही फैलता है। जूनोटिक बीमारी कौन से होते हैं? ये वैसे बीमारी होते हैं जो जानवरों से मनुष्यों में फैलते हैं। सार्स कोव टू जिसका प्रकोप आज पूरा दुनिया देख रहा है, वो भी एक जूनोटिक बीमारी ही है। ये किस प्रकार से फैलता है मैंने आपको बताया। ये मुख्य रूप से जानवरों में होता है, चाहे वो जानवर बकरी हो, दूसरे मवेशी हो, हिरन हो, भेड़ हो या फिर कोई भी जानवर हो सकता है। उसे सबसे पहले यह वायरस प्रभावित करेगा, उसके बाद टीक के माध्यम से यह मनुष्यों तक पहुंच सकता है। हालांकि इसके बारे में सटीक सटीक जानकारी उपलब्ध नहीं है। यदि किसी व्यक्ति को इसका संक्रमण होता है तो कौन से लक्षण देखने को मिल सकते हैं? जो वर्तमान में आंकड़े उपलब्ध हैं उसके अनुसार बुखार, थकान, ठंड लगना, सर में दर्द, साथ ही उल्टी इत्यादि, पेट में दर्द, मसूड़ों से रक्त का निकलना, आंख का लाल होना, ये लक्षण दिख सकते हैं। मुख्य रूप से ये सात दिन के बाद से लेकर तेरह दिन के बीच, सात से लेकर तेरह दिन के बीच ये अपना मुख्य प्रभाव दिखाता है। ये खतरनाक बीमारी के रूप में उभर रहा है क्योंकि इस यदि कोई व्यक्ति को यह संक्रमण हो जाता है तो उनके मृत्यु होने की संभावना 16 से लेकर 30 प्रतिशत के आसपास होती है। भारत में कोरोना वायरस का का जो प्रतिशत है, मृत्यु का प्रतिशत है, वो लगभग 2.1 परसेंट के आसपास है। अंठानबे प्रतिशत ऐसे लोग हैं जो संक्रमित हो रहे हैं लेकिन वो ठीक भी हो जा रहे हैं, तो इसे आप ध्यान रखेंगे। यदि हम बात करें इसके लिए कोई वैक्सीन है या फिर नहीं, तो आप याद रखेंगे अभी तक इसके लिए किसी भी प्रकार के वैक्सीन की खोज नहीं की गई है। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को इसका बीमारी, इस वायरस का प्रभाव हो जाता है, प्रकोप हो जाता है, तो एक एंटीवायरल दवा है जिसका नाम रिबाविरिन है। इसका उपयोग करके उस व्यक्ति को बचाने की कोशिश की जाती है। ये जिस प्रकार से तेज़ी से फैल रहा है, इसी को ध्यान में रखते हुए डब्ल्यू एच ओ के द्वारा दुनिया के शीर्ष 10 सबसे खतरनाक रोगों में इसे शामिल किया गया है। तो आप याद रखेंगे S F T S virus जो अभी फैल रहा है उसे डब्ल्यू एच ओ के द्वारा 10 ऐसे खतरनाक बीमारी वाले वायरसों में शामिल किया गया है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां थी इससे जुड़ी हुई, आप इन सारी जानकारियों को याद रखने की कोशिश करें। हमारे डिस्कशन का अगला टॉपिक शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एस सी ओ से संबंधित है। आप हमारे इस डिस्कशन को जीएस पेपर टू के अंतर्गत महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संस्थान, संस्थाएं, मंच, उनकी संरचना और अधिदेश से जोड़कर देख सकते हैं। सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि एस सी ओ एक स्थायी अंतर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, एक अंतर्राष्ट्रीय अंतर सरकारी संगठन है। इसे आपको सबसे पहले याद रखना है। जब स्टार्टिंग में इसे गठित किया गया था उस समय इसमें पांच सदस्य थे और इसे शंघाई फाइव के नाम से जाना जाता था। उस समय इसमें कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, रूस और तजाकिस्तान हुआ करते थे। 2001 में शंघाई में एक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किया जाता है। उसके साथ उसके साथ ही शंघाई सहयोग संगठन को गठित करने की दिशा में आगे बढ़ी जाती है। जब 2001 में इसके लिए बैठक की गई उस समय एक अन्य देश उज्बेकिस्तान भी इसमें शामिल था, यानी कि छह देश मिलकर एससीओ को गठित करते हैं। 2002 में इसके लिए शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन चार्टर पर हस्ताक्षर किया जाता है जो 2003 में लागू होता है। अभी कितने सदस्य हैं? अभी कुल आठ सदस्य हैं, यानी कि दो जो सदस्य थे भारत और पाकिस्तान, वो 2017 में इसके अस्थायी सदस्य बन जाते हैं। इससे पहले भारत और पाकिस्तान दोनों ही पर्यवेक्षक का दर्जा रखते थे। एससीओ का जो आधिकारिक भाषा है वो रूसी और चीन है, चीनी है, इसे भी आप ध्यान रखेंगे। वर्तमान में कितने सदस्य हैं पूछा जा सकता है। 2020 का प्रीलिम्स पेपर आपने देखा होगा कि जी ट्वेंटी में कौन-कौन से सदस्य शामिल हैं, उससे संबंधित प्रश्न पूछा गया था। इसका लक्ष्य क्या है? इसका मुख्य लक्ष्य यही है कि जितने भी देश हैं, चाहे वो पर्यवेक्षक देश हों या फिर इसके स्थायी सदस्य हैं, उनके बीच परस्पर विश्वास को बढ़ावा दिया जाए, सद्भाव को मजबूत करने की कोशिश की जाए। लेकिन आप देख रहे हैं चीन किस प्रकार से सद्भाव बढ़ाने की कोशिश कर रहा है भारत के लद्दाख में बैठकर। इस संगठन का लक्ष्य ये है कि राजनीतिक, व्यापार, अर्थव्यवस्था, अनुसंधान, प्रौद्योगिकी और संस्कृति के सहयोग को बढ़ावा दिया जाए। क्षेत्र में शांति, सुरक्षा, स्थिरता बनाए रखने की कोशिश सभी सदस्य मिलकर करेंगे। लोकतांत्रिक, निष्पक्ष और तर्कसंगत नव अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक और आर्थिक प्रणाली को स्थापित करने की कोशिश करेंगे। इन्हीं उद्देश्यों के साथ, इन्हीं लक्ष्यों के साथ एससीओ का गठन किया गया।
हमारे डिस्कशन का चौथा topic enhanced follow up list से संबंधित है। आप हमारे इस डिस्कशन को जीएस पेपर टू के अंतर्गत द्विपक्षीय, क्षेत्रीय, वैश्विक समूह, भारत के भारत से संबंधित अथवा भारत के हितों को प्रभावित करने वाले करार से जोड़कर देख सकते हैं। यानी कि आप सीधे-सीधे कह सकते हैं कि आप हमारे इस डिस्कशन को आईआर यानी कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध से जोड़ें। अगर हम बात करें इस टॉपिक पर, जिसे आपको सबसे पहले याद रखना है कि इन्हांस्ड फॉलो अप लिस्ट किसके अंतर्गत आता है। यदि आपको एफ ए टी एफ दिया जाएगा तो आप एफ ए टी एफ को ऑप्शन में सही करेंगे। यदि आपको Asia Pacific, Asia Pacific A P G दिया जाएगा तो आप ए पी जी करेंगे, एफ ए टी एफ नहीं करेंगे। यदि आपको कहा जाए कि इन्हांस्ड फॉलो अप लिस्ट किससे जुड़ा हुआ है तो आप कहेंगे एशिया पैसिफिक ग्रुप से। ये क्या होता है फ्रेंड्स? जिस प्रकार से आप एफ ए टी एफ को जानते हैं, ये एक ऐसा संगठन है जिसकी स्थापना 1989 में यानी कि उन्नीस सौ उन्यासी में की गई थी, जिस जी सेवन सदस्यों के द्वारा। वर्तमान में इसके सैंतीस देश हैं और इसकी, इसका जो सचिवालय है वो पेरिस फ्रांस में है। उसी प्रकार जो एफ ए टी एफ है वो क्या करता है, वो मनी लॉन्ड्रिंग, आतंकवादी वित्तपोषण इत्यादि के क्षेत्र में जो अवैध गतिविधि की जाती है उनको पूरे विश्व में रोकने की कोशिश करता है। इसी प्रकार से एक और संगठन है जो मनी लॉन्ड्रिंग, आतंकवादी वित्तपोषण को रोकने की दिशा में कार्य करता है, वो एशिया पैसिफिक ग्रुप है। एशिया पैसिफिक ग्रुप के अंतर्गत कुल 41 ऐसे देश हैं जो इसमें शामिल हैं, बहुत सारे अंतर्राष्ट्रीय संगठन शामिल हैं, क्षेत्रीय संगठन भी इसके अंतर्गत शामिल हैं। इसी संगठन के अंतर्गत जो पाकिस्तान है उसे अभी इन्हांस्ड फॉलो अप लिस्ट के अंतर्गत रखा गया है और इसीलिए ये न्यूज़ में है। आपको इसी के अंतर्गत एक अन्य नाम याद रखना है, A M L C F T, यानी कि anti money laundering and combat, combating finance terror. आपको ये पूछा जा सकता है कि A M L C F T किसके साथ जुड़ा हुआ है। प्रीलिम्स 2020 में इसी तरह का प्रश्न आपसे पूछा जा चुका है, तो आप याद रखें इस प्रकार के जो शब्द होते हैं वो इस प्रकार के जो शब्द होते हैं वो पूछे जाते हैं। अभी जो पाकिस्तान को इस लिस्ट में रखा गया है उसके पीछे जो तर्क दिया गया है वो ये कि पाकिस्तान को कुल 40 ऐसे लक्ष्य दिए गए थे जिनको पूरा करना था, लेकिन पाकिस्तान ने उनमें से कुछ ही ऐसे लक्ष्य, जैसे कि 4 ऐसे लक्ष्य हैं जिसको उसने कुछ भी नहीं किया, 25 ऐसे लक्ष्य हैं जिन पर आंशिक रूप से कार्य किया गया और 9 ऐसे लक्ष्य हैं जिन पर पाकिस्तान ने सराहनीय काम किया। इसीलिए इनको यानी कि पाकिस्तान को इन्हांस्ड फॉलो अप लिस्ट के अंतर्गत रखा गया है। इससे जुड़े हुए कुछ अन्य महत्वपूर्ण जानकारियां जिसे आपको याद रखनी है वो ये कि पारस्परिक मूल्यांकन रिपोर्ट क्या होती है। ये एशिया पैसिफिक ग्रुप यानी कि एपीजी के अंतर्गत एक प्रकार का एक प्रकार की समीक्षा प्रणाली है। इसके अंतर्गत ये देखा जाता है कि यदि कोई देश जिसको, जिस पर मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवादी वित्त पोषण से संबंधित मामले दर्ज किए गए हैं, उनको इस बात के लिए नोटिफाई किया गया है कि कोई देश या फिर कोई संगठन मनी लॉन्ड्रिंग या फिर आतंकवादी वित्तपोषण से संबंधित गतिविधियां कर रहा है तो उसे किस प्रकार से रोका जाए। यदि उसको रोकने के लिए किया कुछ सलाह दी जाती है, रोकने के लिए कहा जाता है, तो वो क्या कार्य कर रहा है, इसी क्षेत्र पर जो रिपोर्ट तैयार की जाती है उसे पारस्परिक मूल्यांकन रिपोर्ट कहा जाता है। इस रिपोर्ट को दो भागों में बांटा गया है, एक को रेगुलर और दूसरे को इन्हांस्ड फॉलो अप कहा जाता है। जो रेगुलर रिपोर्ट होते हैं उसके अंतर्गत जो संबंधित राष्ट्र या फिर संस्थान होगा उसको अपने द्वारा उठाए गए कदमों के लिए दो वर्षों में एक बार रिपोर्ट देना होगा। किसको? एशिया पैसिफिक ग्रुप को। लेकिन यदि कोई देश इन्हांस्ड फॉलो अप सूची के अंतर्गत रखा गया है तो उसको एपीजी को हर वर्ष चार ऐसे रिपोर्ट पेश करने होंगे कि उस देश के द्वारा कौन-कौन से कदम आतंकवादी वित्तपोषण या फिर मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए उठाए जा रहे हैं। तो आप इन सारी बातों को ध्यान रखें। मैंने आपको एशिया पैसिफिक ग्रुप के बारे में बता दिया है। ये मुख्य रूप से मनी लॉन्ड्रिंग, आतंकवादी वित्तपोषण इत्यादि को रोकने के लिए, साथ ही सामूहिक विनाश के हथियार के प्रसार हेतु वित्तपोषण के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय मानकों को लागू कराने के लिए भी कार्य करता है। इसकी स्थापना उन्नीस में बैंकॉक, थाईलैंड में की गई थी। वर्तमान में इसमें 41 देश हैं। इसके अलावा कुछ अंतर्राष्ट्रीय और क्षेत्रीय पर्यवेक्षक संगठन भी जुड़े हुए हैं। यदि कोई ऐसा देश है जो एशिया पैसिफिक ग्रुप में शामिल होना चाहता है तो उसे एफ ए टी एफ के सिफारिश को लेकर आना होगा। जब एफ ए टी एफ अनुमति देगा, उसकी सिफारिश होगी, तब ही एशिया पैसिफिक ग्रुप में शामिल हो सकते हैं। हमारे डिस्कशन का पांचवा टॉपिक ईरान परमाणु समझौता से संबंधित है। आप हमारे इस डिस्कशन को जीएस पेपर टू के अंतर्गत भारत के हितों पर विकसित तथा विकासशील देशों की नीतियों तथा राजनीति का प्रभाव प्रवासी भारतीय से जोड़कर देख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ईरान परमाणु समझौता अभी किया गया है, इस समझौते को 2015 में किया गया था। अभी न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि फ्रेंड्स, चीन ने अभी इस समझौते का समर्थन किया है।
इससे जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां हैं, चलिए हम एक एक करके इसे देखते हैं। सबसे पहले कि इस समझौते को यानी कि ईरान परमाणु समझौते को 2005 में 2015 में किया गया था। किनके बीच? P five, P five plus one. जो पी फाइव हैं वो परमानेंट फाइव हैं, जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के पांच देश यानी कि अमेरिका, चीन, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस हैं। वन जो देश है वो जर्मनी है। ये एक तरफ थे, इसके दूसरे तरफ ईरान था। इस समझौते के अंतर्गत यह कहा गया कि ईरान अपने परमाणु कार्यक्रम पर लगाम लगाएगा, रोक लगाएगा। रोक लगाने के अंतर्गत जो समझौता हुआ, जिसे संयुक्त व्यापक कार्य योजना कहा गया था, इसके अंतर्गत ईरान को यह करना था कि मध्यम संवर्धित यूरेनियम के अपने भंडार को पूर्ण रूप से समाप्त करेगा, निम्न संवर्धन यूरेनियम के भंडार को अंठानब्बे प्रतिशत तक कम करेगा और आने वाले तेरह वर्षों में गैस सेंट्रीफ्यूज सेंट्रीफ्यूजों की संख्या को दो तिहाई तक कम करने की कोशिश करेगा। इसके बदले में ईरान को क्या फ़ायदा होगा? ईरान को ये फ़ायदा होगा कि जितने भी प्रतिबंध यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल या फिर अमेरिका के द्वारा लगाए गए हैं, उन सभी प्रतिबंधों से ईरान को छूट दी जाएगी। ये समझौता 2015 में हुआ था। आपने देखा होगा कि पिछले साल यानी कि 2019 में अमेरिका इस समझौते से बाहर आ जाता है। आखिर क्यों, ये आपको समझना है। ट्रंप और इस समझौते का विरोध करने वाले लोगों का कहना था कि ये जो समझौता है यानी कि परमाणु ईरान परमाणु समझौता, वो दोषपूर्ण है। क्यों? इस समझौते से जितने भी प्रतिबंध ईरान पर लगे हुए थे वो सारे प्रतिबंध समाप्त हो जाते हैं। यह समझौता 2030 तक के लिए किया गया था। यदि ईरान से सारे सारे प्रतिबंध हट जाते हैं तो ईरान विश्व के अलग-अलग अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से लोन लेने के लिए अपने पहुंच को बरकरार रख पाएगा, साथ ही वो व्यापार कर पाएगा, अमेरिकी डॉलर का लेन देन कर पाएगा। यानी कि सीधा-सीधा आप कहेंगे कि ईरान अरबों डॉलर की सहायता के तरफ अपने कदम को बढ़ा पाएगा। लेकिन अमेरिकी प्रशासन और ट्रंप के द्वारा क्या कहा गया कि ईरान व्यापार कर पा रहा है, बहुत सारे लोन ले पा रहा है, बहुत सारे अनुदान प्राप्त कर पा रहा है, इसके बावजूद हमास और हिजबुल्लाह ये दो आतंकी संगठन है जिसे अमेरिका के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय आतंकी संगठन घोषित किया गया है। इन दोनों संगठनों को ईरान समर्थन देता है, उनको सहयोग देता है, उनको पैसे उपलब्ध कराता है, ऐसे आरोप ईरान पर लगाए गए। ये भी कहा गया ट्रंप प्रशासन के द्वारा कि यह समझौता मात्र 2030 के तक के लिए है। ऐसा हो सकता है कि 2030 के बाद ईरान अपने परमाणु कार्यक्रम को आगे बढ़ाए, क्योंकि इसे नहीं बढ़ाया जाएगा या फिर क्या किया जाएगा, इससे संबंधित कोई बात इस समझौते में नहीं लिखी गई है। इन्हीं दो आधारों पर अमेरिका अपने आप को बाहर कर लेता है। भारत के लिए क्या महत्वपूर्ण है फ्रेंड्स? यदि प्रतिबंध ईरान पर लगा हुआ है तो सीधा-सीधा इसका नुकसान भारत को होता है, क्योंकि भारत ईरान से सस्ते कीमत में तेल खरीदता था, प्राकृतिक गैस खरीदता था। दूसरा, बहुत सारे ऐसे ईरान के उत्पाद थे, भारत के उत्पाद थे जिनको भारत निर्यात किया करता था ईरान तक। ईरान के चाबहार बंदरगाह के बारे में आप जान रहे हैं, जिसका निर्माण भारत के द्वारा किया जा रहा है। उस बंदरगाह में भी बहुत सारी दिक्कतें आ रही थी। उस बंदरगाह को इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इस बंदरगाह और उसके बाद जो सड़क है उनके माध्यम से भारत मध्य एशिया और रूस तक पहुंच सकता है। तो इसलिए यदि यह समझौता खत्म होता है या फिर इस पर किसी भी प्रकार की अड़चन आती है तो इसका सीधा-सीधा नुकसान भारत को होता है। हमारे डिस्कशन का छठा टॉपिक जीएसटी क्षतिपूर्ति से संबंधित है। क्या होता है जीएसटी क्षतिपूर्ति? फ्रेंड्स, आप हमारे इस डिस्कशन को जीएस पेपर तीन के अंतर्गत भारतीय अर्थव्यवस्था तथा योजना, संसाधनों को जुटाने, प्रगति, विकास और रोजगार से संबंधित विषय से जोड़कर देख सकते हैं। यदि हम बात करें क्षति पर क्षतिपूर्ति उपकर का, तो ये क्या होता है फ्रेंड्स? जब जीएसटी 2017 में लागू किया गया था उस समय बहुत सारे ऐसे भारत के राज्य थे, जीएसटी के अंतर्गत जितने भी कर थे उनमें से ज़्यादातर करों को अप्रत्यक्ष कर के रूप में जीएसटी के अंतर्गत ला दिया गया, यानी कि राज्य अपने से सीधे-सीधे कर बहुत सारे उत्पादों पर नहीं लगा सकते थे। इस प्रावधान के अंतर्गत ये हुआ कि कुछ राज्य ऐसे थे जिनको फायदा हो रहा था, कुछ राज्य ऐसे थे जिनको नुकसान हो रहा था, और जिन राज्यों को नुकसान हो रहा था उन्हीं राज्यों को भारत सरकार के द्वारा ये प्रावधान किया गया कि आने वाले पाँच सालों के लिए, यानी कि 2017 से 2022 तक के लिए पाँच सालों के लिए जितने भी जीएसटी क्षतिपूर्ति होगी उसका नुकसान भारत सरकार यानी कि केंद्र सरकार के द्वारा वहन किया जाएगा। वो उसी पैसे को कहाँ से प्राप्ति होगी और वो पैसा किस प्रकार से बांटा जाएगा, इसी चीज को जीएसटी क्षतिपूर्ति उपकर के रूप में हम जानते हैं। यदि हम बात करें जीएसटी क्षतिपूर्ति उपकर का, तो इसे प्रावधान करने के लिए जो जीएसटी अधिनियम था उसमें एक संशोधन विधेयक पेश किया गया और इसी संशोधन विधेयक के अंतर्गत वित्त वर्ष 2015-16 में एकत्र किए गए राशि को आधार बनाकर 14% प्रति वर्ष के दर से बढ़ते हुए हर राज्य को जीएसटी क्षतिपूर्ति दिए जाने का प्रावधान किए जाने के लिए कहा गया था। इसी के अंतर्गत जितना भी नुकसान होता था या फिर होता है, उस नुकसान को प्रति दो महीने के बाद केंद्र सरकार के द्वारा राज्य सरकार को दे दिया जाता है। वर्ष के अंत में सीएजी जितने भी पैसे उपलब्ध कराए जाते हैं राज्य सरकारों को, उस पैसे की ऑडिट भी करता है। ये जो पैसे हैं वो कहाँ से आते हैं? फ्रेंड्स, भारत सरकार के द्वारा जीएसटी क्षतिपूर्ति को पूरी करने के लिए उपकर लगाया जाता है और उस उपकर को किन-किन चीज़ों पर लगाया जाता है? कुछ ऐसे शीन गुड होते हैं, गुड्स होते हैं, यानी कि पाप से जुड़े हुए उत्पाद होते हैं, जैसे कि पान मसाला, सिगरेट, तंबाकू उत्पाद, कोको कोला, पेप्सी इत्यादि पेय पदार्थ होते हैं, कैफीन युक्त पेय पदार्थ होते हैं, कोयला या फिर कुछ ऐसे महँगी गाड़ियाँ होती हैं, उन पर उपकर लगाया जाता है, यानी कि कर के ऊपर कर लगाया जाता है और उसे एक निधि में यानी कि एक कोष में जमा किया जाता है। उसके जमा होने के बाद जीएसटी परिषद बैठक करती है, इस बात को तय करती है कि किन राज्यों को कितने प्रतिशत पैसे आवंटित किए जाएं। इस प्रकार से हमने ये देखा कि जीएसटी क्षतिपूर्ति क्या है, इसका प्रावधान कहाँ कब किया गया था, क्यों किया गया था, जो पैसे आते हैं वो कहाँ से आते हैं, आपने I hope समझ लिया होगा। चलते हैं आगे। हमारे डिस्कशन का सातवां टॉपिक अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार से संबंधित है। 2020 का अर्थशास्त्र नोबेल पुरस्कार अमेरिकी अर्थशास्त्री पॉल आर मिलग्राम और रॉबर्ट बी विल्सन को दिया गया है। आपको इन दोनों नामों को भी याद रखना है, स्टेट पीसीएस या फिर दूसरे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आपको ये भी याद रखना है कि ये पुरस्कार क्यों दिया गया है। फ्रेंड्स, नीलामी सिद्धांतों में सुधार एवं नए नीलामी प्रारूपों के आविष्कार, इन दोनों चीज़ों के लिए इन दोनों व्यक्तियों को, महानुभावों को अर्थशास्त्र 2020 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। अगर हम बात करें नीलामी सिद्धांत का, तो नीलामी किसी भी प्रकार का नीलामी हो वो तीन कारकों पर निर्भर करता है। नीलामी, नीलामी के नियम, ऊंची, सबसे ऊंची बोली और अनिश्चितता। आपको इन तीनों चीज़ों को भी याद रखना है, पूछा जा सकता है।
अगर हम बात करें अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस-, नोबेल पुरस्कार का, तो इसकी घोषणा 1969 से शुरू की गई। अब तक इक्यावन बार इस पुरस्कार को दिया जा चुका है। इसके अंतर्गत एक स्वर्ण पदक और एक करोड़ स्वीडिश क्रो-, क्रोना दिए जाते हैं। आपको ये याद रखना है कि जो पैसे दिए जाते हैं नोबेल पुरस्कार के अंतर्गत वो स्वीडिश क्रो-, क्रोना के अंतर, जो मुद्रा है स्वीडिश क्रोना, इसमें दिए जाते हैं। आपको ये भी ध्यान रखना है। चलते हैं आगे। हमारे डिस्कशन का आठवां टॉपिक लाइन ऑफ क्रेडिट से संबंधित है। आप हमारे इस डिस्कशन को जीएस पेपर तीन के अंतर्गत उदारीकरण का अर्थव्यवस्था पर प्रभाव, औद्योगिक नीति में परिवर्तन तथा औद्योगिक विकास पर उनका पर इनका प्रभाव से जोड़कर देख सकते हैं। लाइन ऑफ क्रेडिट क्या होता है? ये एक प्रकार के लोन देने का की नीति है, पद्धति है, प्रक्रिया है, जिसके अंतर्गत विकासशील देशों को रियायती ब्याज दरों पर लोन उपलब्ध कराया जाता है। लाइन ऑफ क्रेडिट को सॉफ्ट लोन भी कहा जाता है। आपको ये ध्यान रखना है कि लाइन ऑफ क्रेडिट किसी भी प्रकार का अनुदान नहीं है। अनुदान क्या होता है? अनुदान मतलब जो पैसे आपको आपके पापा दे रहे हैं वो आप समझिए कि वो एक प्रकार का अनुदान है, यानी कि आपको आपके पापा नहीं कहेंगे कि कुछ वर्षों के बाद मैं ब्याज के रूप में इसका वसूल करूंगा, ऐसा नहीं है। अनुदान यदि किसी को दिया जाता है तो उसमें अपेक्षा नहीं की जाती कि वो वापस लौटाया जाएगा, किसी भी प्रकार का ब्याज इसमें नहीं होता है। सॉफ्ट लोन यानी कि लाइन ऑफ क्रेडिट जो है वो एक प्रकार का लोन ही है, अनुदान नहीं है। फ़ायदा इसका क्या होता है? यदि भारत किसी देश को इस प्रकार के लोन की सुविधा उपलब्ध कराया जाता है, कराता है तो उसके 75% जो खर्च होंगे वो भारत की वस्तुओं और सेवाओं को खरीदने के लिए होंगे। यानी कि जितने भी पैसे, मान लेते हैं कि कोई देश जैसे कि मालदीव, जिसे 100 रुपया लाइन ऑफ क्रेडिट उपलब्ध कराया गया है, भारत सरकार 75% मतलब 75 रुपये का सेवा या फिर वस्तु का निर्यात मालदीव को करेगा, बाकी 25 पैसे का मालदीव के द्वारा जो किया जाना है वो खुद करे। तो ये एक फ़ायदा होता है यदि भारत किसी को इस प्रकार के लोन उपलब्ध कराता है। 75% की सीमा को आपको याद रखना है। न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि हाल फिलहाल में भारत सरकार के द्वारा मालदीव को 400 मिलियन पाउंड लाइन ऑफ क्रेडिट के रूप में उपलब्ध कराया गया है, इसलिए ये न्यूज़ में था, आपको ध्यान रखना है। हमारे डिस्कशन का नौवां टॉपिक राष्ट्रीय कामधेनु आयोग से संबंधित है। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये हमारे सिलेबस के किस हिस्से से मैच करता है। फ्रेंड्स, राष्ट्रीय कामधेनु आयोग के द्वारा जिस कार्यक्रम को घोषित किया गया है, जिस कार्यक्रम को शुरू किया गया है, उसे आप अर्थव्यवस्था या फिर अर्थशास्त्र से जोड़कर देख सकते हैं। दिए गए सिलेबस, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष कृषि सहायता, एमएसपी से संबंधित विषय, जन वितरण प्रणाली, उद्देश्य, कार्य, सीमाएं, सुधार, बफर स्टॉक, खाद्य सुरक्षा संबंधी विषय, प्रौद्योगिकी मिशन, पशुपालन संबंधी अर्थशास्त्र से जोड़कर देख सकते हैं। न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि राष्ट्रीय कामधेनु आयोग के द्वारा 2020 के दीपावली में इस बात को लक्ष्य रखा गया है कि ग्यारह परि ग्यारह करोड़ परिवारों को गाय के गोबर से बने 33 करोड़ दिए प्रज्वलित करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। मतलब जितने भी भारत के उद्यमी हैं जो गांवों में रहकर कार्य करते हैं, दिए बनाने का काम करते हैं, जो किसान हैं या फिर महिला उद्यमी हैं, उन लोगों को प्रोत्साहित किया जाएगा कि वो गाय के गोबर से उत्पाद बनाएं, दिए बनाएं जो दिखने में कुछ इस प्रकार से होंगी और उनको पूरे भारत में बेचा जाए। आपने ये देखा होगा कि जैसे भी दिवाली आती है, चीनी उत्पाद पूरे भारत में पट जाते हैं और इसका सीधा-सीधा नुकसान भारत के जो स्वदेशी लोग हैं, जो अपने उत्पादों को बनाते हैं, बाजार में लेकर जाते हैं, लेकिन वो ज़्यादा कीमत भी नहीं कर प्राप्त कर पाते, तो उनको रोजगार मिलेगा, उनके आय को बढ़ाने का साधन मिलेगा, भारत में मेक इन इंडिया को प्रोत्साहन मिलेगा, स्वदेशीकरण को भी मजबूती मिलेगी। तो ये आप ध्यान रखेंगे। अगर हम बात करें राष्ट्रीय कामधेनु आयोग का, तो इसका गठन भारत में संचालित किए गए कार्यक्रम राष्ट्रीय गोकुल मिशन के अंतर्गत किया गया था। राष्ट्रीय कामधेनु आयोग का लक्ष्य यही है कि मवेशी से संबंधित योजनाओं को सही रूप में लागू किया जाए। यदि भारत सरकार या फिर राज्य सरकार के द्वारा किसी भी प्रकार का सलाह मांगा जाता है गाय के संरक्षण से संबंधित, तो उसे राष्ट्रीय कामधेनु आयोग के द्वारा दिया जाता है। तो इसे भी आप ध्यान रखें। चलते हैं आगे। यहाँ पर उसके कार्य दिए गए हैं, सामान्य सी बातें लिखी गई हैं, आप इसे ध्यान से पढ़ लेंगे। हमारे डिस्कशन का दसवां topic India energy modelling forum से संबंधित है। आप हमारे इस डिस्कशन को जीएस पेपर तीन के अंतर्गत बुनियादी ढांचा, ऊर्जा, बंदरगाह, सड़क, विमानपत्तन, रेलवे आदि से जोड़कर देख सकते हैं। न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि हाल फिलहाल में नीति आयोग के द्वारा energy India energy modelling forum का के संचालन के लिए एक संचालक संरचना का गठन किया गया है। इस संचालन संगठन में कौन-कौन शामिल होंगे उसे हम समझेंगे, लेकिन सबसे पहले इससे जुड़ी हुई दूसरी कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां हैं उसे हम देखते हैं। इंडिया एनर्जी मॉडलिंग फोरम ये क्या है? फ्रेंड्स, ये एक प्रकार का मंच है जिसका निर्माण नीति आयोग और यूएस एड यानी कि United State Agency for International Development इनके द्वारा किया गया है। इस संगठन के अंतर्गत बहुत सारे ऐसे ऊर्जा क्षेत्र से जुड़े हुए ज्ञानवान लोग, डाटा को इकट्ठा करके रखने वाले संगठन, भारत सरकार में ऊर्जा के क्षेत्र में कार्य करने वाले मंत्रालय सभी इसमें जुड़े हुए हैं। इनका मुख्य उद्देश्य यही होता है कि भारत के जितनी भी ज़रूरत है, बिजली की ज़रूरत है, जिसे चाहे नवीकरणीय ऊर्जा के माध्यम से पूरी की जाए, अनवीकरणीय ऊर्जा के माध्यम से पूरी की जाए, उसको कैसे पूरी की जाए, इन सारे चीज़ों पर बात विचार किया जाता है। इसी के अंतर्गत हम कह सकते हैं कि महत्वपूर्ण ऊर्जा पर्यावरण से संबंधित महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा करने के लिए एक मंच प्रदान करता है। यदि भारत सरकार ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए कोई निर्णय ले रहा है तो उस निर्णय तक पहुंचने के लिए एक सलाहकार संगठन के रूप में भी ये कार्य करता है। इसमें बहुत सारे ऐसे ऊर्जा क्षेत्र से जुड़े हुए लोग आपस में मिलते हैं, आते हैं, बात करते हैं और एक उच्च गुणवत्ता वाले सुगम कार्यनीति बनाने की कोशिश करते हैं। तो इसे आप ध्यान रखेंगे। अगर हम बात करें ऊर्जा मॉडलिंग फोरम का, तो इसका निर्माण सबसे पहले 1976 में अमेरिका के स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय में किया गया था, जिसमें अमेरिका की सरकार, वहाँ के उद्योग जगत से जुड़े हुए लोग, बहुत सारे विश्वविद्यालय, ऊर्जा के क्षेत्र में शोध करने वाले संगठन इत्यादि जुड़े हुए थे। इनका मुख्य लक्ष्य यही होता है कि इस मंच में आकर ऊर्जा और पर्यावरण से संबंधित तत्कालीन जो भी मुद्दे हैं उन पर चर्चा किया जाए, उन चर्चाओं से कुछ ऐसे निष्कर्ष निकाले जाएं ताकि ऊर्जाओं का पूरा पूरा पहुंच हर व्यक्ति तक हो सके, ज़रूरत जितनी भी हो उनको पूरा करने की कोशिश की जा सके और पर्यावरण को नुकसान कम हो। तो इसे आप ध्यान रखें, इसी उद्देश्य के साथ इसका निर्माण किया गया था। अगर हम बात करें जिस संगठन, जिस समिति का गठन वर्तमान में किया गया है, उसको दो भागों में बांटा गया है। एक तो अंतर मंत्रालयी और दूसरा है संचालन समिति। अंतर मंत्रालयी जो इकाई है, जो भाग है, उसमें ऊर्जा क्षेत्र से जुड़े हुए बहुत सारे ऐसे मंत्रालय जैसे कि पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय, ऊर्जा मंत्रालय, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय, कोयला मंत्रालय, पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय, इनके जितने भी वरिष्ठ सदस्य होते हैं वो इस समिति में शामिल होते हैं। जो संचालन समिति होती है उसमें इन्हीं से जुड़े हुए लोगों को मिलाकर एक टास्क फोर्स बनाया जाता है और उस टास्क फोर्स को ये लक्ष्य दिया जाएगा कि वो जितने भी नीतियां बनाई जा रही हैं भारत में ऊर्जा समस्याओं से निपटने के लिए या फिर ऊर्जा ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, उनको सही दिशा में कार्य कर सकें। तो इसे आप ध्यान रखेंगे। हमारे डिस्कशन का अगला topic the human cost of disaster 2000 से लेकर 2019 रिपोर्ट से संबंधित है। आप हमारे इस डिस्कशन को जीएस पेपर तीन के अंतर्गत आपदा और आपदा प्रबंधन से जोड़कर देख सकते हैं। सबसे पहले प्रीलिम्स के हिसाब से आपको यही याद रखना है कि इस रिपोर्ट को किसके द्वारा जारी किया गया है। United Nation Office for Disaster Risk Reduction, इसके द्वारा, यानी कि राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्यालय के द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया गया है। इसमें बहुत सारी बातें लिखी गई हैं जो हमारे लिए उतनी महत्वपूर्ण नहीं है, विशेष रूप से प्रीलिम्स के लिए। मेंस के लिए यदि आप डिजास्टर मैनेजमेंट पढ़ेंगे उस समय योजना इत्यादि में आपको उपलब्ध करा दिया जाएगा। हम कोशिश करेंगे कि आपको इससे संबंधित जानकारी जो भी हो उसे एक अलग वीडियो के माध्यम से उपलब्ध कराएं। आपको ये याद रखना है कि पिछले 20 वर्षों में जो सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है प्राकृतिक आपदा की वजह से हुआ है, और वो प्राकृतिक आपदा जलवायु परिवर्तन की वजह से हो रहा है। तो आप इसे ध्यान रखेंगे। प्राकृतिक आपदा का लगभग दोगुना हो जाने का जो कारण है, जो वजह है, जो जिम्मेदार है, वो जलवायु परिवर्तन है। तो आप इसे ध्यान रखें। इस रिपोर्ट में इसी बात को विशेष रूप से नोटिफाई किया गया है। हमारे डिस्कशन का अगला टॉपिक गोसत्व कवच से संबंधित है। क्या है गोसत्व कवच? ये एक प्रकार का चिप है जिसका विकास, जिसका निर्माण राजकोट में स्थित श्रीजी गौशाला के द्वारा किया गया है। जो मोबाइल हैंडसेट होते हैं उससे अलग-अलग विकिरण विकिरण निकलते हैं, उनसे सेहत को नुकसान होता है। तो उन्हीं विकिरणों को रोकने के लिए या फिर उनके प्रभाव को कम करने के लिए गोसत्व कवच का उपयोग किया जा सकता है। ये गाय के गोबर से बना हुआ है, इसे भी आप ध्यान रखेंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारा आज का डिस्कशन था। हम अपने आज के डिस्कशन को यहीं रोकते हैं। आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you, thank you very much.